Field experiment. Field experiments जो हैं वो एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन को यूज़ करते हैं in a natural setting. Researchers इस बात का जायज़ा लेते हैं कि अगर एक वेरिएबल को मैनिपुलेट किया जाए, एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल को जो कि दूसरों पे असरअंदाज होने वाला है, तो क्या डिपेंडेंट वेरिएबल में कोई चेंज आती है in the context of natural environment. जैसे मैंने हेल्पिंग मेंशन किया, अब वो एक ऐसा एक्सपेरिमेंट था जो उन्होंने क्रॉस कल्चरली भी किया। उसमें ये था कि अगर कोई सड़क पे गिरा है तो अगर दस लोग गुजर रहे हैं तो शायद कोई एक दो ज़रूर रुकेंगे हेल्प करने के लिए। अगर सौ लोग गुजर रहे हैं तो शायद बहुत ही कम रुकें, क्योंकि हर कोई ये कहता है कि कोई और देख लेगा इसको, मैं बड़ा मसरूफ़ हूँ, सुबह का टाइम है, मुझे लेट हो रहा हूँ मीटिंग से। तो इस तरह उन्होंने एक नेचुरल इन्वायरमेंट में मैनिपुलेट किया कि सौ लोग गुजर रहे हैं या दस गुजर रहे हैं, ठीक है, और जिसकी मदद की जा रही है वो लड़की है या लड़का है, वो बूढ़ा है या एक नौजवान है, उसका हुलिया क्या है, वो गरीब लग रहा है, नशे का मरीज़ लग रहा है, तो कितने लोग उसकी मदद को रुकेंगे। तो इसमें उन्होंने कुछ चीज़ें मैनिपुलेट की हैं, लेकिन इन्वायरमेंट जो है वो नेचुरल है, फील्ड में किया गया है, इसको फील्ड एक्सपेरिमेंट कहते हैं। इसमें ये कंट्रोल्ड भी हो सकता है, नेचुरल भी हो सकता है। कंट्रोल यूँ कि आप कुछ चीज़ें उसमें बदलें, और ये भी हो सकता है कि जैसे हो रहा है उसी को देखते रहें। कंट्रोल इसमें कम है, लैब एक्सपेरिमेंट्स में ज़्यादा होता है। ये रियल वर्ल्ड सेटिंग में होता है, लैब में नहीं होता। एनिमल अगर कोई है, आपने देखना है कि परिंदा या गुलहरी या शेर या ज़राफा, मतलब आप जहाँ पे वो है अपने नेचुरल हैबिटाट में, अपने माहौल में जाके अगर हम उसको स्टडी करते हैं और उसके लिए खाना रख देते हैं और फिर देखते हैं वो क्या करता है, तो वो एक्चुअली फील्ड एक्सपेरिमेंट होगा। स्टैनफोर्ड प्रिजन एक्सपेरिमेंट 1971, फिर उन्हीं लोगों की बात जो लोगों पे, दूसरे मुल्कों पे हमला करते हैं और एटम बम गिराते हैं, तो ये जिम्बार्डो की स्टडी थी। अब इसमें इन्होंने ये किया कि लोगों को ये कहा कि हम आपको कोई ट्रेनिंग देंगे मेमोरी की, और झूठ बोल के उनको बुलाया और जेल में ही उन पे एक्सपेरिमेंट किया। रैंडमली पहला, तीसरा, पांचवा, आठवां, उन्नीसवां उनको गार्ड बना दिया, और दूसरा और चौथा और सत्रहवां जो है उनको जैसे प्रिजन प्रिजनर बना दिया। फिर उन्होंने देखा कि इस नेट उसी जगह पे जेल में इनके रोल और इनका बिहेवियर क्या होता है। तो गार्ड जालिम बन गए।
और जो प्रिजनर थे वो स्ट्रेस हो गए और ट्रॉमा में चले गए। ये अमेरिका ने रिसर्च इसलिए कराई थी कि लोग जुल्म क्यों करते हैं देखने के लिए। तो नतीजा ये निकला कि पावर जब आती है, आपके हाथ में इक़्तिदार आता है, पावर आती है, कोई कंट्रोल होता है, आप कोई अफसर बन जाते हैं, कोई वर्दी पहन लेते हैं, तो आप एक ख़ास रोल में चले जाते हैं और अच्छे भले मेहरबान नॉर्मल लोग जो हैं उनको एक, एक बुखार चढ़ता है, एक और तरह का, वो ज़ालिम हो जाते हैं। ये इस स्टडी का नतीजा था, ये किसी और कल्चर ने रिपीट नहीं की। आपको मिसाल इसलिए दी कि ये फील्ड में एक्सपेरिमेंट कैसे होते हैं। बिहेवियर Field Experiments में जो है वो रियल लाइफ को ज़्यादा रिफ्लेक्ट करता है क्योंकि नेचुरल है। इसमें वही बात है जो कि हम पहले देख रहे थे कि इसमें लाइकलीहुड ये होता है कि डिमांड कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो नहीं होती।